आज का हमारा टॉपिक होगा कोडिफिकेशन ऑफ फंक्शनल एनालिसिस, प्रकार्यात्मक विश्लेषण का संहिताकरण। अब ये संहिताकरण वर्ड क्या है? कोडिफिकेशन मैथ्स का एक वर्ड है। तो कोडिफाइड करना होता है कि किसी भी चीज़ को, किसी भी समस्या को, उसमें पूछे गए क्वेश्चंस को हम एक कोड प्रदान करें, उन कोड्स के अकॉर्डिंग उनको समझें। जैसे आपकी क्लास होती है, क्लास में आपके एडमिशन लिखे होते हैं, एडमिशन के टाइम आपको एक रोल नंबर दिया जाता है कि ये आपका रोल नंबर है, तो आपकी अटेंडेंस आपके नाम से, एक नाम के अकॉर्डिंग नहीं, आपके रोल नंबर के हिसाब से लगेगी। अगर किसी का एट्टी रोल नंबर है तो आप एट्टी बोलोगे तो एक सीक्वेंस जाता है, फटाक से आप एट्टी पे पहुंचेंगी मैम और आपकी अटेंडेंस लगा देंगी। लेकिन अगर आप अपना नाम बोलोगे तो आपका नाम वहाँ से वहाँ तक मैम को सर्च करना पड़ेगा और उसमें टाइम लगेगा। जब कोई चीज़ें, जब कोई समस्याएँ, जब कोई प्रॉब्लम, जब कोई क्वेश्चन हमारा कोडिफाइड हो जाता है, उसको एक संहिताकरण, एक सीक्वेंस में लगाया जाता है, तो हमें उसे ना तो समझने में प्रॉब्लम होती है और ना ही उस तक पहुँचने में। आप कोई से भी पेज पर, अगर आपके पास बुक है, बुक पे आपका एक जो पहला पृष्ठ होता है, जिसे, जिसको अनुक्रमणिका या फिर कंटेंट्स कहते हैं, तो उसमें एक कोडिफाइड किया होता है आपके जो विचार हैं, थॉट्स हैं, आपके जो लेसन्स हैं कि इस लेसन, ये लेसन इस वाले पेज पर आपको मिलेगा। अब जैसे ये वाला अब हम हम टॉपिक कर रहे हैं या फिर मिडिल रेंज थ्योरी है, हमारी बुक हमारे पास है उत्तर समाजशास्त्र सिद्धांत, लेकिन हम उसमें देखेंगे कि मिडिल रेंज थ्योरी नाइन अध्याय पर है, नाइन अध्याय कौन से पेज नंबर पर मिलेगा, तो one four eight page number पे हमें ये मिलेगा। तो ये क्या हुआ, ये एक कोडिफिकेशन हुआ, कोडिफाई किया गया, एक संहिताकरण, एक सीक्वेंस से चीज़ों को लगाया गया कि आप कभी भी परेशान ना हो, आपको दिक्कत ना हो ढूँढने में चीज़ों को, और आपको आपका समय भी वेस्ट ना हो जब आप चीज़ों को सर्च करें। तो यही होता है संहिताकरण, यही होता है कोडिफिकेशन। ठीक है, कोडिफिकेशन ऑफ फंक्शनल एनालिसिस। अब हम देखते हैं कि मर्टन इसको किस तरह से समझाते हैं। अभी हमने बहुत जगह सर्च किया, लेकिन आपके आ, किसी भी पॉइंट पर या फिर किसी भी पृष्ठभूमि पर एक क्लियर टॉपिक ये, जैसे तुम्हारा ये एम ए फर्स्ट ईयर का सेकेंड सेमेस्टर का तुम्हारा ये कौन सा टॉपिक है, फोर्थ टॉपिक है आई थिंक सो। फर्स्ट था middle range theory first unit का, सेकंड पैराडाइम, थर्ड आपका आ, कौन सा था थर्ड, चलो ये शायद थर्ड या फोर्थ है, कोडिफिकेशन ऑफ फंक्शनल एनालिसिस।
पैराडाइम हो गया, मध्य सीमा सिद्धांत हो गया, दूसरा पैराडाइम हो गया, हाँ तीसरा, पहला मध्य सीमा सिद्धांत, दूसरा पैराडाइम, तीसरा अनोमी, और ये फोर्थ टॉपिक है आपका कोडिफिकेशन ऑफ फंक्शनल एनालिसिस। तो merton इसमें अब क्या बताते हैं, मैं ये कह रही थी कि मतलब किसी भी जगह पर इस टॉपिक को पूरे अच्छे से एक्सप्लेन नहीं किया गया। प्रकार्यात्मक विश्लेषण, <clears throat> तो आज हम इसकी चर्चा करेंगे, merton के अकॉर्डिंग देखते हैं कि merton क्या कहते हैं, क्या समझाने की कोशिश करते हैं हमें अपने प्रकार्यात्मक विश्लेषण के संहिताकरण में। ठीक है, वास्तव में स्टार्ट करते हैं। वास्तव में प्रकार्यात्मक सिद्धांत, अब स्टार्ट करने से पहले भी एक बात और मैं तुम्हें रिमाइंड करा दूं कि मैं कोई रेगुलर यूट्यूबर नहीं हूं, मैं केवल अपने क्लास के बच्चों की वजह से ये वीडियोस अपलोड कर रही हूँ। तो इसकी इमेज जो क्वालिटी है वो ख़राब हो जाएगी जैसे ही वीडियो अपलोड होगी। मैं कोशिश करूँगी कि सबकी पीडीएफ उनके जो टॉपिक है उनके डिस्क्रिप्शन में दे दूँ, लेकिन फिर भी अगर आप पढ़ोगे और आप इसको 380 पे अपनी क्वालिटी कर लो या फिर, अ, 70 कुछ जो क्वालिटी है वो सही पिक्चर क्वालिटी करके उसके स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो और तब आप, अ, पढ़ना स्टार्ट करो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। ठीक है, अब स्टार्ट करते हैं। वास्तव में प्रकारात्मक सिद्धांत का निर्माण जिस प्रकार merton ने किया वह एक प्रकार का सैद्धांतिक संहिताकरण है। संहिताकरण के बारे में मैं आपको बता चुकी हूँ, जिसमें वे रेड रेडक्लिफ ब्राउन, मैलिनोवस्की और पार्सन्स से जो कुछ भी ले सकते हैं उदार हाथ से लेते हैं। ये चर्चाएं बार-बार होती रही हैं और होती रहेगी जब तक merton का टॉपिक चलता रहेगा। merton का बर्थ 1910 में हुआ, ये अमेरिकन समाजशास्त्री हैं और merton की डेथ जो हुई वो 2003 में हुई। ठीक है, अब merton की बहुत सारी बुक्स हैं, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट बुक और सबसे फेमस बुक जो है वो है social theory and social structure. ये social theory and social structure book merton की 1949 में सबसे पहली बार आई। उसके बाद इसमें संशोधन हुआ 1957 में, उसके बाद एक बार और से संशोधन हुआ तो 1968 में। तो ये तीन बार, एक बार आई और दो बार इसमें संशोधन हो चुका है। ये पार्सन्स की बुक है social theory and social structure. 20 से ज़्यादा, ज़्यादा भाषाओं में अब तक ये पब्लिश हो चुकी है और, अ, अपने आप में ब्रिलियंट एक बुक है। तो merton के बारे में कहा गया है या फिर merton ने खुद कहा है, चाहे वो मिडिल रेंज थ्योरी की बात हो रही हो, चाहे पैराडाइम की बात हो रही हो, चाहे एनोमी की बात हो रही हो और अब कोडिफिकेशन ऑफ फंक्शनल एनालिसिस की बात भी हो रही है, तब भी कहा जा रहा है कि रेडक्लिफ ब्राउन, मैलिनोवस्की और पार्सन्स से जो कुछ भी ले सकते थे merton उन्होंने लिया। इन सारे राइटर्स को पढ़ने के बाद merton ने जो भी समझा, merton को जो समझ आया, उसके आधार पर अपनी बुक में ये टॉपिक सारे के सारे merton ने दिए उनके आधार पर। इनको बोल देते कि उधार लिया है, लेकिन ये पॉइंट भी सही है कि जो भी लिया है उन्होंने एक्सेप्ट किया है और उनको कोट भी किया है कि इन इन राइटर्स ने, राइटर्स से उन्होंने लिया है। पार्सन्स तो इनके गुरु थे ही थे, और भी कई गुरुचर इनके रहे हैं। अब इन सबको एक व्यवस्थित, इन सबको एक व्यवस्थित श्रेणी में रखते हैं और यही merton का प्रकार है, प्रकार्यात्मक विश्लेषण का सिद्धांत है। सबसे पहले वे प्रकार्य पद की मीमांसा करते हैं और सलाह देते हैं, उसको समझते हैं और बताते हैं कि इस पद के मनमाने प्रयोग को छोड़कर विशिष्ट अर्थ में ही काम में लेना चाहिए कि हम इन सारे पदों को अपने अकॉर्डिंग कम यूज़ करेंगे, बल्कि जो वो टॉपिक्स कह रहे हैं, जो वो पद कह रहे हैं, उनके अकॉर्डिंग उनके जो विशिष्ट अर्थ निकलते हैं हम उन्हीं को काम में लेंगे और उन्हीं को काम में लेना चाहिए। प्रकार्य पद का विशिष्ट अर्थ गणित के चर से जुड़ा हुआ है। ठीक है, संहिताकरण कोडिफिकेशन एक गणित का वर्ड है, ये हम पहले ही बता चुके हैं। और इसका अर्थ व्यवस्था के एक भाग से संबंध, एक भाग से जुड़ा हुआ है, बल्कि अन्य भागों और संपूर्ण व्यवस्था से होता है कि इसका संबंध केवल एक ही व्यवस्था के केवल एक ही भाग से नहीं है, बल्कि पूरी की पूरी व्यवस्था से ये चीज़ जुड़ी हुई है। ये कोडिफिकेशन पूरी व्यवस्था में हमें देखने को मिलते हैं, जैसे चाहे हमारी बुक हो, चाहे हमारी रियल लाइफ हो, या फिर कोई भी सिद्धांत हो या समस्या हो। इसके बाद वे प्रकार्यात्मक विश्लेषण को वैचारिकी के स्तर पर देखते हैं। अब एक विचार के रूप में देखते हैं। प्रकार्यात्मक विश्लेषण अपने आप में बहुत ही जटिल है, इसके परस्पर विरोधी स्वरूप है। ये अपने आप में मुश्किल है और इसके विरोध भी होते हैं। merton सोचता है कि समाज और संस्थाएँ कैसे काम करती हैं। merton का अनुभवजन्य परीक्षण में उनके विश्वास ने कार्यात्मक विश्लेषण के अपने प्रतिमान के विकास का नेतृत्व किया। merton जैसे समझता है, जैसे उन्होंने समझा, वैसे ही अपने कार्यों में इसका विश्लेषण किया और प्रतिमानों को दिया। merton के अनुसार प्रतिमान कोडित मूल्य, कोडित मूल्य अक्सर मौन मान्यताओं, समस्याओं के सेट, प्रमुख अवधारणाओं, प्रक्रियाओं के तर्क और चुनिंदा ज्ञान के उदाहरण जो सभी वैज्ञानिक क्षेत्रों में जांच को निर्देशित करते हैं, इन सभी के बारे में बताया गया है, इन सभी को कोडिफाई किया गया है। अब ये बात तो कही फंक्शनल एनालिसिस के बारे में merton ने। अब कहते हैं कि merton का प्रकार्यात्मक विश्लेषण एक विचारधारा के रूप में, तो ये यह एक विचारधारा कैसे है इसको बताते हैं merton कि merton का प्रकार्यात्मक विश्लेषण एक विचारधारा के रूप में। <clears throat> इस सिद्धांत का उद्गम हुआ, उस पर कई तरह के आरोप लगाए गए। विचारधारा के स्तर पर यह कहा जाता है कि प्रकार्यात्मक, प्रकार्यवाद सिद्धांत न होकर एक निश्चित विचारधारा का पोषक है। इसे सिद्धांत नहीं कहा गया, बल्कि एक विचारधारा कहा गया। इसे दकियानूसी या रूढ़िवादी विचार भी कहा जाता है। कुछ विचारक तो प्रकार्यवादी सिद्धांत को प्रकार्यवादी सिद्धांत कहते हैं। सॉरी, कुछ विचारक को तो विचारक तो प्रकार्यवादी सिद्धांत को प्रतिक्रियावादी सिद्धांत भी कहते हैं। इन आरोपों का बहुत बड़ा आधार यह है कि प्रक्रियावादी सिद्धांत में किसी तरह की गतिशीलता नहीं रहती। भाई, जो भी प्रतिक्रियाएँ होती हैं वो हमारे सिद्धांतों के अकॉर्डिंग रहती हैं। अब सिद्धांतों के अकॉर्डिंग मिलने वाली प्रक्रियाओं में क्या परिवर्तन हो सकता है? तो प्रक्रियाएँ जो हैं वो गतिशील नहीं होती, जबकि जो प्रकार्यवादी हमारी थॉट्स होती हैं वो वो गतिशील होती हैं। इनकी रुचि समाज को उसी अवस्था में बनाए रखने की है जिस अवस्था में वह है, बस व्यवस्था टूटे नहीं। कहा है कि प्रक्रियावादी जो सिद्धांत है उनकी रुचि केवल उसी अवस्था को बनाए रखने में है कि अवस्था में, जिस अवस्था में है वो वो है। बस इतना ध्यान रखना चाहिए कि व्यवस्था उनकी न टूटने पाए। यही इस सिद्धांत का लक्ष्य होता है। कौन से सिद्धांत का? प्रतिक्रियावादी का। जबकि प्रकार्यात्मक सिद्धांत के निष्क्रिय होने के कारण समाज की यथास्थिति बनी रहेगी। यदि प्रकार्यात्मक सिद्धांत निष्क्रिय हो जाए तो समाज आगे नहीं बढ़ पाएगा, बल्कि उसकी जो स्थिति है वो एज इट इज़ बनी रहेगी। इसीलिए कहा गया है कि प्रकार्यात्मक जो सिद्धांत है वो गतिशील है, ना कि निष्क्रिय, न कि अगतिशील। आज का समय वर्ग समाज का है। इस समाज में पूंजीपतियों, उद्यमियों, आर्थिक व राजनीतिक अभिजनों आदि का स्थान सर्वोच्च है। इसी समाज के अंतिम छोर पर निम्न वर्ग के, निम्न वर्ग व दलित वर्ग हैं। यदि प्रकार्यवादी संदर्भ में देखा जाए तो दलित व, ये कहना गलत होगा कि दलित वर्ग। अभी एक बच्चे ने इससे पहले क्वेश्चन भी किया था। क्वेश्चन क्या था कि पूंजीपति और उद्यमियों में क्या फ़र्क होता है। <coughs> ये पूंजीपतियों में और उद्यमियों में ये फ़र्क होता है कि पूंजीपति पैसा, उद्योगों में जो पैसा लगाते हैं वो पूंजीपति होते हैं और जो उद्योग करते हैं वो उद्यमी होते हैं। जब कोई व्यक्ति फैक्ट्री लगाता है तो वो बैंक से लोन लेता है या फिर अपना जो मार्केट होता है, जो उद्यम क्षेत्र होता है, वहाँ से कुछ लोग वहाँ पर पैसा उधार देने वाले होते हैं, उन्हें पूंजीपति कहा जाता है और वहाँ से पैसा उठाकर वो अपने उद्योग में उद्योगपति लगा देता है। कई बार तो ऐसा होता है कि वो अपनी प्रॉपर्टी के कागजात भी गिरवी रख देता है और इतना लोन उठा लेता है अपने प्रोजेक्ट को पूरा करने के लिए। और अगर उस प्रोजेक्ट में कोई कमी आ जाती है, कई बार प्रॉब्लम भी आ जाती है, तो वो जो उद्यमी है वो अर्श से फर्श पर आ जाता है।
तो पूंजीपतियों की स्थिति जो है वो यथावत बनी रहती है, चाहे उसकी उद्यमी की उन्हें प्रॉपर्टी बेचकर अपना पैसा जो है वो वापस लेना हो। तो कुछ ऐसे मार्केट में उद्यमी होते हैं जो अपना पैसा ब्याज पर देते हैं, उद्यमी नहीं सॉरी पूंजीपति होते हैं जो अपना पैसा ब्याज पर देते हैं और सारा का सारा दारोमदार जो है वो उद्यम, उद्यमियों पर रहता है। जो उद्योग, उद्योगपति हैं वो उन पर रहता है। उद्योग में कौन सी ऊंच नीच होगी, कौन सा घटा बढ़ा जो भी होगा, जो भी प्रॉफिट होगा वो उन्हीं को होगा। उन्हें चाहे प्रॉफिट हो चाहे लॉस हो, जो भी फ़र्क पड़ेगा वो उद्यमी पर पड़ेगा, जबकि पूंजीपति की पूंजी सुरक्षित रहेगी और वो अपने ब्याज सहित पैसे उद्यमी से ले लेगा। तो ये फ़र्क है उद्यमी और पूंजीपति में। अब हम बात कर रहे थे कि निम्न वर्ग व दलित वर्ग हैं। यदि प्रकार्यवादी संदर्भ में देखा जाए तो दलित व गरीबों का कोई भविष्य नहीं। मैं यहाँ पर ये बात कहना चाहूँगी कि दलित और गरीब, अब यहाँ पर दो वर्ड जोड़े गए हैं। यहाँ पर दलित वर्ड को इन्हें छोड़ देना चाहिए क्योंकि आज सिर्फ गरीबी एक पॉइंट है, ना कि दलित या या जनरल जो सामान्य कास्ट से बिलोंग करते हैं वो भी आज की डेट में गरीब हैं। तो यहाँ पर दलित वर्ड छोड़ देना चाहिए, बल्कि गरीब या फिर जिन्हें नॉलेज नहीं है, जिन्हें ज्ञान नहीं है, जिनके पास शिक्षा नहीं है, उन लोगों को यहाँ पर कोट करना चाहिए। क्योंकि जिस समय ये बुक लिखी गई वो 1949 में ये बुक लिखी गई और संशोधन लास्ट 1968 में हो चुका है इसमें। तो उनके अकॉर्डिंग, उस समय के अकॉर्डिंग आज के समय में बहुत बड़ा परिवर्तन आ चुका है। तो यहाँ पर पिछड़े हुए केवल दलित नहीं रह गए हैं, तो इसलिए यहाँ पर केवल दलित को पॉइंट आउट करना सही नहीं होगा। गरीबों को पॉइंट आउट करो या फिर अशिक्षित लोगों को पॉइंट आउट करो या फिर जो लोग नीचे की व्यवस्थाओं से जुड़े हुए होते हैं, जो लेबर वर्क करते हैं, उनको पॉइंट आउट करना यहाँ पर ज़्यादा उचित होगा। तो उनके लिए कहा जाना चाहिए कि उनका भविष्य नहीं है, उनकी स्थिति यथावत बनी रहेगी। इस सिद्धांत पर इन्हीं कारणों से यह आरोप मजबूत होता है कि समाज के उच्च वर्ग प्रकार्यवाद को बढ़ावा इसलिए देते हैं। प्रकार्यवाद क्या है भाई? कार्य कार्य प्रगति करेंगे। आज की डेट में एक से एक नई चीज़ आ रही है, चाहे वॉशिंग मशीन हो, वो भी अब ऑटोमेटिक आ गई है, चाहे एसी हो, चाहे गेहूँ काटने की मशीनें हो। तो जो उद्योग है वो निरंतर बढ़ रहा है, जो कार्य करने के तरीके हैं, कार्य करने की शैलियाँ हैं जो, वो निरंतर परिवर्तित हो रही हैं। जब शैलियाँ हमारी परिवर्तित हो रही हैं तो अब ये आरोप भी उद्यमियों पे गलत ही होगा शायद कि समाज में उनकी स्थिति यथावत बनी रहे। पूंजीपति एक माफिया है, गिरोह है, गिरोह की तरह है, जिन्हें प्रकार्यवादी सिद्धांत को प्रोत्साहित करने की एक साजिश कर रखी है।
ये इसलिए कहा गया है क्योंकि पूंजीपति जिस जिस तरह से कार्य बढ़ाएँगे उनकी पूंजी बढ़ती रहेगी और या फिर उद्यमी बढ़ाएँगे तो उनका, उनके उद्योग से उनकी पूंजी भी बढ़ती रहेगी, उद्योग भी बढ़ता रहेगा। लेकिन जो एक लेबर सिस्टम है, चाहे वो आ, कोई टॉफ़ी पैकिंग हो, चाहे चॉकलेट हो, चाहे आ, एक चिप्स बनाने वाली कंपनी हो, लेकिन जो एक लेबर वर्क है कि वहाँ से कंपनी से चीज़ें रैप होकर आई ले और वो धीरे धीरे छोटे छोटे गाँव तक पहुँची, लेकिन जो नीचे काम करने वाले लोग हैं उनकी स्थिति जो है वो यथावत बनी हुई है, क्योंकि उन्हीं के थ्रू आउट ये सारी चीज़ें मार्केट में सर्कुलेट होती हैं, बढ़ती हैं। अगर वही वर्ग नहीं होगा तो ये सर्कुलेशन जो सिस्टम है वो रुक जाएगा। अब कुछ विचारक प्रकार्यात्मक विश्लेषण को क्रांतिकारी मानते हैं। यह आरोप रूढ़िवादी आरोप के बिल्कुल विपरीत है, क्योंकि कुछ लोग कहते हैं कि ये एक रूढ़िवादी है और कुछ लोग कहते हैं कि ये क्रांतिकारी है, जबकि इसको क्लियर करते हैं लेपियर। अब लेपियर इसको सिद्धांत को, को क्लियर करते हैं, इस बात को क्लियर करते हैं कि प्रकार्यात्मक विश्लेषण अपने अपने दृष्टिकोण में आलोचनात्मक है। इसकी क्योंकि प्रकार्यात्मक विश्लेषण की जो है वो आलोचना की जा सकती है और अपने निर्णय में व्यवहारिक है। <clears throat> यही दृष्टिकोण इस सिद्धांत को क्रांतिकारी बनाता है। ठीक है, अब एक इंटरेस्टिंग बात ये आती है कि जहाँ एक और प्रकार्यात्मक विश्लेषण को रूढ़िवादी समझा जाता है, वहीं दूसरी ओर क्रांतिकारी भी। इसमें रूढ़िवादी पॉइंट भी दिया इन्होंने और क्रांतिकारी भी। वास्तविकता यह है कि यह सिद्धांत न तो रूढ़िवादी है और न ही क्रांतिकारी। किसी भी सिद्धांत के साथ विचारधारा को जोड़ना तर्कसंगत नहीं है। सिद्धांत तो सिद्धांत होता है। अब ये एक सिद्धांत है, क्या? प्रकार्यात्मक विश्लेषण। अब सिद्धांत तो सिद्धांत रहेगा, आप चाहे आप उसे क्रांतिकारी का हो, चाहे उससे आप रूढ़िवादी का हो, लेकिन वास्तविकता तो यही है कि वो एक सिद्धांत है। उसमें एक तरह का विज्ञान होता है, तर्क होता है, आगमन व निगमन होते हैं, विशिष्टता और सामान्यता होती है। तो फिर ऐसे सिद्धांत को किसी राजनीतिक या आर्थिक विचारधारा के साथ जोड़ना सिद्धांत के साथ अन्याय करना होगा। अब ये सारा विश्लेषण अकॉर्डिंग टू मर्टन था, लेपियर ने भी इसमें अपनी कुछ बात कही। <clears throat> तो ये प्रकार्यात्मक विश्लेषण और कोडिफिकेशन हम जब तक अधूरा समझेंगे तब तक इसमें पैराडाइम की उन हम 11 मदों को, 11 पॉइंट्स को हम ऐड नहीं कर लेते जिनके द्वारा हम इस सोसाइटी को जज करते हैं, सोसाइटी को जानते हैं, सोसाइटी को समझते हैं। अब वो क्या है? मैंने इसकी फुल डिटेल तो पैराडाइम में भी दी है और आपको यहाँ पर फुल डिटेल यूज़ करने की ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि हम सिर्फ एक कोडिफिकेशन की बात कर रहे हैं। तो कोडिफिकेशन में हम इसके केवल 11 पॉइंट्स के कोड्स को उठाएँगे कि 11 पॉइंट आपको किस दिशा में ले जाते हैं, कि आपको सिद्धांत को किस तरह से समझना चाहिए, एक जो प्रकार्यात्मक विश्लेषण है वो किस प्रकार से करना चाहिए। तो इसीलिए मैंने इसमें a paradigm for functional functional analysis in sociology, तो पैराडाइम द्वारा प्रकार्यात्मक विश्लेषण किस प्रकार से होगा सोशियोलॉजी का, ठीक है। तो इसके पॉइंट्स क्या क्या थे? प्रकार्य की पहचान, सबसे पहले आपको जो कार्य करना है उसकी पहचान करनी होगी, फिर उससे रिलेटेड जो उद्देश्य है या फिर किस कारण आप उसको कर रहे हैं, उसके क्या उद्देश्य हैं, या फिर इसकी, इसको कार्य को करने की आपको प्रेरणा कहाँ से मिली, प्रेरणाएं। फिर आती है व्यवस्था को बनाना, इन कार्यों के द्वारा आप किस प्रकार से व्यवस्था को बनाते हैं, इकाइयों की पहचान करनी है। फिर व्यवस्था को बनाने के बाद इकाइयों की पहचान करो, और जब आपकी इकाइयों की भी पहचान हो जाए तो आपकी आवश्यकताएँ और पूर्व आवश्यकताएँ क्या हैं उन्हें पूरा कीजिए। इन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए आपने कौन-कौन सी क्रियाविधियों का, कौन से मेथड का यूज़ किया है उसके बारे में बताइए। फिर उसका प्रकार्यात्मक विकल्प कि एक कार्य को करने के केवल एक ही तरीका नहीं होता है बल्कि उसके कई सारे विकल्प भी होते हैं। जैसे हमने इसकी फुल डिटेल जब पैराडाइम में पढ़ी थी तो वहाँ पर एक उदाहरण दिया गया था तलाक का, कि जब किसी का विवाह विच्छेद होता है तो उसका केवल एक विकल्प नहीं होता बल्कि कई सारे विकल्प होते हैं कि एक तो दोनों का विवाह विच्छेद हो जाता है और दूसरा विकल्प होता है कि दोनों को रोज रोज़ रोज़ की चिक चिक से, लड़ाई झगड़े से छुटकारा मिलता है। तो एक विकल्प के दो प्रकार हो सकते हैं। अब जब इस तरह के कार्य हमारी सोसाइटी में होते हैं तो उन पर संरचनात्मक दबाव किस प्रकार का पड़ता है सोसाइटी का, ठीक है। संरचनात्मक दबाव पड़ेगा तो उससे कौन सी गतिशीलता आएगी, जैसे वो पति पत्नी अलग हुए तो उनकी लाइफ में कौन सी गतिशीलता आएगी, गतिशीलता आएगी या नहीं आएगी, या परिवर्तन होंगे या नहीं होंगे। <clears throat> तो आपके प्रकार्य में आप अपने अकॉर्डिंग उस प्रकार्य को देखो कि उसमें कितनी गतिशीलता आई या फिर परिवर्तन हुआ। अब गतिशीलता आई और परिवर्तन हुआ तो उसका क्या प्रमाणीकरण है, किस प्रकार से उसको प्रमाणित किया जा सकता है। प्रमाणित करने के बाद आप उसकी वैचारिक समस्याओं के बारे में बताएँगे कि उनमें कौन-कौन सी वैचारिक समस्याएँ आपको उत्पन्न हुई और कौन-कौन सी समस्याओं को का आपको उसमें सामना करना पड़ा। तो ये था आपका पूरा पूरा का पूरा टॉपिक प्रकार्यात्मक विश्लेषण का संहिताकरण। प्रकार्यात्मक विश्लेषण का संहिताकरण यहीं पर अब पूरा होता है। और अगर आपको पैराडाइम देखना है तो पैराडाइम के लिए इससे पहली वीडियो पड़ी है, और सभी बच्चों से रिक्वेस्ट है कि आप, मैं सबको एक एक करके ऐसे इंडिविजुअली नहीं भेजती रहूँगी वीडियोस, आप अपने आप से या तो एक दूसरे को फॉरवर्ड कर लो या फिर सभी के सभी अपने इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो। सब्सक्राइब करके रखोगे तो आपको एक दूसरे पर डिपेंड रहने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपको अपने आप से वीडियोस मिल जाएगी। उसका बेल आइकन भी प्रेस कर लेना ताकि मैं जो भी वीडियो डालूँ तो आपको आसानी से मिल जाए। जितने भी मेरे एमए के स्टूडेंट्स हैं या फिर बीए के स्टूडेंट्स हैं, आगे वो सोशलॉजी भी पढ़ेंगे और कई सारे टॉपिक इसमें बीए के भी रिलेट होते हैं, तो बीए वाले स्टूडेंट्स के लिए भी फ़ायदा होगा। हालांकि मर्टन बीए में नहीं है, बीए ना फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और फाइनल ईयर में भी मर्टन नहीं है, लेकिन और बहुत सारे राइटर आएंगे जो बीए फाइनल में भी कोट किए गए हैं और बहुत सारी समस्याओं के बारे में हम पढ़ेंगे जो बीए और एमए के syllabus में कहीं ना कहीं कोरिलेट करते हैं और मिल जाते हैं। ओके, इस वीडियो को मैं ख़त्म कर रही हूँ। धन्यवाद। कितने बाल झड़ रहे हैं बेटा।
हमें।